एक धूब भरी सुभा एक नया च्छात्र आकाश जैजी की स्कूल में शामिल हुआ आकाश देयालू था और उसे पेंटिंग का शौक था लेकिन आकाश के बारे में कुछ अलग था उसकी तवचा का रंग गहरा था अपनी ही दुनिया में मगन जैजी और उसकी दोस्तों ने आकाश के आगमन को देखा और आपस में कानाफूसी करने लगे उन्होंने आकाश की गहरी द्वचा के बारे में मूर्खता पूर ने चुटकुले बनाए उन्हें अपने शब्दों के प्रभाव का एहसास नहीं था हरे आकाश को देखो वो राज जैसा अंधिरा है हाँ लगता है उसकी मम्मी ने बहुत अधिक चॉकलेट दूद पी लिया होगा इस बीच जाहरा जो दूर से देख लेए थी चुटकुलों से असहेज महसूस कर रही थी उसने ब्रेक टाइम के दौरान आकाश से संपर्ख करने का फैसला किया अरे आकाश मैं जाहरा हूँ क्या तुम हमारे साथ खेल में शामी होना चाहोगे उसने घरम जोशी भरी मुस्कान के साथ बूशा चेड़कानी से आकाश को थोड़ा जिजक महसूस हुई और उसने शर्माते हुए से रहलाया और जाहरा की पीछे चल दिया उन्होंने जिवंत और रंगीन उत्कृष्ट कृतियों का निर्मान करते हुए उन्हें अपना अध्भुत चित्रकला कौशन दिखाया आकाश अपनी तारीफ सुनकर मुस्करावट है धन्यवाद रंग हर चीज़ को खूबसूरत बनाते हैं है ना? उसकी बातें जायरा के दिल को छूगई उसे हैसास हुआ कि किसी पेंटिंग के तरह लोगों की सुन्दर्ता उनकी त्वचा के रंग पर निर्भर नहीं करती बलकि वे अपने कारियों और दयालुता से दुनिया में जो रंग जोड़ते हैं उस पर निर्भर करती है जैसे जैसे दिन बीटता किया जैसी को आकाश द्वारा अपने सुभा में लाई गई मौज मस्ती और हसी का हैसास होने लगा आकाश के दयालुस मुभाव और रचनात मक्तार ने सभी को उसकी कमपनी का आनंद लेने पर मजबूर कर दिया बाद में दुबहर के भूजन के दोरान जैरा को जैसी से बात करने के लिए एक शांत खशन मिला तुम्हें पता है जैसी रंग सिर्फ पेंटिंग में नहीं होते बें लोगों में भी हैं आकाश का रंग भले ही अलग हो लेकिन उसकी दयालुता और प्रतिभा हमारी दुन्या में कितनी चमक लाती है तुम सही कह रही हो जैरा मुझे आकाश का मज़ाक नहीं उड़ाना चाहिए था वो बहुत अच्छा है एक नई समझ के साथ अगले दिन जैजी अपने चहरे पर गहरे रंग का रंग लगाय हुए स्कूल में जाता है और गाना गा कर डांस करता है हैं तेरे देरे तेरे चाहने वाले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं जैजी आकाश से बात करता है और अपने पहले के कार्यों के लिए माखी मादता है आकाश, समझदार और शमाशीन होते हुए मुस्कुराते हुए